असलाम वालेकूं कैसे हैं आप सब इन्शाल्ला आच्छे भी होगे खुश भी होगे येद भी आच्छे से गई होगी पता है आज इसकी शाम है आप सबों को इद की मुबारवाद तहे दिल से मेरे तरफ से अल्ला हर इद हर बंदी की पुर्नुपूर सुपून बना और हर घ नेक सोले हिदायत वाली आवलास्ते नावाज जो बेरोजगार है बच्छे मेरे उनको रोजी रिजग पाबुद वाली आता कर आज मैं बना रही हूँ एससे पी तो मामूली है मगर हेल्दी भी है और टेश्टी भी है आज मैं पालक आलू बना रही हूँ और दोपिर का ज उसको फराय करें उसके साथ शाम के लिए जो आप देखों बहुतरीन फराय के और को रहता है और उसके साथ आलू पालक बहुत अच्छी रखी और उसके साथ पराटे आप भी करो और आप मुझे बता आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी चलो जिसके मैं कर रही हूँ आप दे सनि हाज है आदा किलो आलू ली अओ एक छोटी गड़ी पाल लग के लिए हो जिसे 2022 कि लीए लेल के जिरा जाएगा बगार केली इन earnा राई जायेगी बगार के लिए इन मीर्ची जायेगी जो div चार वुई मीर्ची है बगेर्टी कियू और ये लेसान जाएगा बारी कर द junior तेल कर ने रख्यों कुअ उसमें जाएगा पहले अपना लैसंण ईसमें जर्डाइगा चाइघ्क्याराई किश्चार शॉय हरे ईसमें जर्डाइगा मिर्चि कर दकि एकदम बड़े ने, एकदम छोटे ने, दर्मिया निसाइस की प्यास है, बहुत बहतरीने सबजी लगती है, और पता है, आप नौनमेज वेश साथ में करोगे, तो घर में भी कभी कोई नौनमेज नहीं खाता, कोई बीमारी की वज़ा से, किसी को पसंद नहीं, तो आप दोन मेरे पस रहता ही हमेशा, एक दोपेर का कोर्मा है, जिसको मैंने गारा करने रख थूँ, क्योंकि इसको भी मैं अच्छे मेरे अपने तरीके से फ्राय करने करके दिखाऊंगी, जो बहुत चटपटा और तेश्की रहता है, ओ भी मैं आपको दिखाऊंगी, जिसको मैंने, क पालक में नमक दार रही हूं हजबे जाइका, उसके साथ ही डालू अपने, आलू प्याज में आदे नरम होगे, और आदे पालक का जो पानी छुपता है उसमें नरम होगे, एक दम नरम अपने रहे गेने, अच्छे से होगा पालक और आलू, आलू पालक मुझे खुदको बहुत पसंद, मुझे मुग पालक भी बहुत पसंद, जो मैं हमेशे बनाती हूं, और मुग पालक, खुपड़े के बुद्ले भी बनाती हूं, आपको दिखाऊंगी इंशाला, अल्ला जिर्दकी दे, सबको दिखाऊंगी, और आप लोग ज़रूर देखो, आप देखोग तो चाइनल आगे जाएगा, चाइनल आगे जाएगा, तो बच्चे के तालिम की मदद होगी है, और आप मदद कर रहे हो, इसलिए अपना चाइनल चर रहा है, और वीडियो पूरा-पूरा देखते रहो, जिससे आपने को अच्छे खासे पैसे मिलेगे, वो आपने सब की सेल जाता है, और सब की बच्चों को पराने में मदद है, जो अच्छे से आएगे, तो अच्छे से बच्चे पराई करेंगे, इंशानला, और हर घर आबात अबर इसमें लपकन डालूँगी हो, जो दोपेर का कोर्मा में बोली थी ना, उसको फ्राय कर रहे हो, जिसके लिए मै करम करके रखा, आप तेल अपने को जितना लगे उतना दो, हाँ, इसको हास से मरोड कर डालूँगी, जिससे आपने बच्चे की पेट में जाता है, जाता है, जाता है, इसके बच्चे की पेट में अपना करी पत्ता जाता है, करी पत्ता पेट के लिए बहुत पाईदेमान आपको पता है तो इसको फड़ा प्राय करूंगे तो इसे पत्ती की खुजबु चितने दी तेल में अब इसमें अपना पूरा कोर्मा डाले हूं कोर्मा है वह पहले उसका पानी दाले हूं तिन बोटिया डालूंगे यानि ज्यादा नरव नहीं हो ज़या है अब जो जो मैं डाल रही हूं कुपने इसको कुपने कहा अगर आप मिक्सर में लगाए तो भी चलता है ऐसा कुपने पहले मैंने लैसन डाले अब इसमें दा रही हूं मिर्ची मिर्ची है चार और लैसन है आदा गर्डी बरा था यानि छोटी गर्डी पुरी इसमें अब डार रही हूं काली मिर्ची एक चाय की चम्मज भरके अब इसको पूटींगे यानि दर दर रहे दा है, अगर मिक्सर में भी लगा है तो चलेगा मगर दर दर रहा रहे हैं अब इसमें कॉर्मा डालंगी पुरा फिर उे कुटीवे मसाले दा रहे हूं मैं फुटींगों वह भी आपको दिखा रहे हूं अभी तक एगदम बारी आपना पालक का आलू पक रहा है अपना आदा आलू हो गया अब इसमें पालक दलूंगी यानि पालक में पूरा हो जाएगा अब आपना पालो सेबदो सबमा अब आलू में पर्फ में सक जाता है कि हैं तो इसमें एपड़ हो,, आपको ते जियादय नहों कर देजर आपना सबस्सुक्भान और इसमें तेल जयादा है और आपको तेल जयादा नौंगा तो फिर यतम दालो सिंगर Jest अब इसमें मैंने जो कुटाओ हो अथा सब और डाल होगे मैंने आपको कुटने से पहले दिखाई थी लैसन, काली मिर्ची और हरी मिर्ची यह दो पखना सब जाएगा अच्छे सी तिखा, चेट पटा, खाने में मज़े दाग लगता है अब इसमें जाएगा आव थोरा सा चाक मसला ना हो तो भी चलता है अपना ले मन जाने वला है वही कफी है ज़रूरी नहीं चटना सके इस चाट मकसला जाएगा चाय की आदी चोंचा अल्ला सब की कुर्बानियों को कबूल कर अब जो इस बार कुर्बाने नहीं किये उनको अगली साल कुर्बानी के लिए इतनी हलार की रोजी रिजग्दे के हर भर में कुर्बानी हो अब इसमें डालूंगी लेमन लेमन लास्ट टाम डालती हूं आप इससे भी सुका चाहे तो आप कर सकते हैं अब इसमें जाइंगा अपना लेमन का जूस आप जितना कॉर्मा उसी हिसाब से लेमन मसाले कुछने के लिए डाले का मैंने पूरा लेमन कुदाली हूं क्योंकि एक किलो होगा अब इसमें अपनी क्वत्तम लिर और पूधिन आ जाएगा मिर्शी के टुकले रहे है थे उसमें आप डार रहे हूं जो कुट्टे वक्त रहे थे या भी डाले भी नहीं है कुट्टे वक्त एक सेट में हो रहे थे दो तिन टुकड़े एक लेसन की बीच अपना अलो पालक भी अच्छे से हो गया अब इसको बंग करके रखते हूं आलो भी गल गया पालक भी हो गई पालक होने में टायम नहीं लगता इसी टायम पर इसम खतम करते हूं अब इसको बंग कर रहे हैं हूं बहुत मज़ेदा है जरूर अभी कुर्बानी होगी तो ऐसा कोश रहता ही है शादी का गोश भी रहता है अपने आजबद में शादी हो तो अपने को भेजते है उसको भी ऐसा करने का मज़ेदार कुशी से खाएगे डाल चावल के साथ भी और अइसा ही फूरा से इसका मसाला पुलाव को लगाओ यानि जिरा रैस को अच्छे से खाया जाता है रोटी के साथ भी बहुत बहतरी है अब इसको बन करें अब इसको बन करें अब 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 अपना फ़राई के वाग गोश्परूस रहेगी आप करके देखो आपको भी बहुत अच्छा लगे लगाए असलालीकूम फ्रेंड्स बहुत बहुत इप मुबारक हो यह जो है मेरे ममी का दोनों फेवरेट है और बहुत टेस्टी है आप करके देखिए आपको बहुत पसंद आएगा आप यह दोनों चीज़े करके देखो माशालला मेरे बहुको दामात को बेटी को बहुत पसंद है आलू पालक छोटे बच्चे भी आच्छे से टीफिन में भी आच्छा पाव में भरके भी देने को अच्छा और जो अपना कोर्मा रहता है कभी शादी का कोर्मा रहता है त आप चाहे तो तेल कम डालो ने तो न डाले तो भी चलेगा मगुद बहुत अच्छा रहता है आज मैं थोड़ा पराटिक करने में सुस्ती की तो पाव खा रहे क्योंकि इतके शामसान थकता है ना सभी लोग थकते होगे अल्ला सबकी कुर्बानी को कबुल कर और हर घर को अल्ला हाफीज